Chocolate Mommy से मैं सीमा धाबाई आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बुधवार के कहानी सुनाने जा रही हूँ। मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नगर बसेरा करना क्यों जरूरी होता है, ये मैं आपको एक कहानी के जरिए बताने जा रही हूँ। एक बार एक जाट और एक भाट दो जने थे। दोनों कहीं यात्रा करने जा रहे थे और वो बुधवार के दिन जा रहे थे। तब जाट तो अपनी पत्नी को लेने गांव जा रहा था और भाट भी उसी गांव में अपनी बहन से मिलने जा रहा था। जाट ने भाट से कहा, भाई आज बुधवार का दिन है और आज हम दोनों ही अपने अपने गांव किसी न किसी काम से जा रहे हैं, तो चलो अपन नगर बसेरा कर लेते हैं। लेकिन भाट ने कहा, नहीं भाई तू ही कर ले, तू ससुराल जा रहा है, तू अपनी पत्नी को लेने जा रहा है, तेरे लिए मंगल में गीत गाए जाएंगे, मेरे लिए कुछ नहीं है, मैं तो अपनी बहन के घर जा रहा हूँ, मेरी बहन मेरा इंतजार कर रही होगी, मेरे लिए गरम गरम खाना और पकवान बना रही होगी। तो भाट ने नगर बसेरा नहीं किया। जाट वहीं पे एक पानी का लोटा और गेहूं के दाने हाथ में लेके नगर बसेरा कर लिया। उसके बाद दोनों अपने अपने गांव की ओर चल पड़े। जब जाट अपने गांव पहुंचा तो उसके ससुराल में उसकी बहुत ही आवभगत हुई और उसकी बहुत आरती उतारी गई, मंगलमय गीत गाए गए और उसे बहुत अच्छा अच्छा खाने को मिला, खीर पूड़ी सब। और वह अपनी पत्नी को लिवाकर जब वापस आ रहा था, दूसरी तरफ भाट जब अपनी बहन के घर पहुंचा तो उसके बहन का घर पूरा जल चुका था। वहां कुछ भी उसे को खाने को नहीं मिला। उसकी बहन बहुत दुखी हो रही थी। दोनों एक स्थान पर मिले, जाट और भाट। भाट ने दुखी हो रहा था। जाट ने पूछा, भाट क्या बात हुई, तुम अपने बहन के घर गए थे, क्या हुआ? जाट ने कहा, तो भाट बोला कि क्या बताऊं, मेरी बहन का पूरा घर जल गया, मेरा वहां कोई इंतजार भी नहीं कर रहा था, मुझे कुछ खाने को भी नहीं मिला, मैं बहुत भूखा हूं। जाट ने कहा, मैंने कहा था कि हम बुधवार के दिन आए हैं, नगर बसेरा कर लो, लेकिन तुम नहीं माने, चलो अभी फिर से नगर बसेरा कर लो, मेरी बात मानो। तो भाट जाट की बात मान गया और वो नगर बसेरा कर लिया। नगर बसेरा करने के बाद भाट जब वापस अपनी बहन के घर पहुंचा तो देखा कि बहन की जो पड़ोसन थी वो तरह तरह के खाना लेकर अपनी पड़ोसन के घर आई हुई थी। तो उसे बहन ने कहा कि भाई तुम भूखे हो, लो आओ कुछ खाना खा लो, मेरी पड़ोसन खाना देके गई है। इस तरह से भाट खाना खाकर वापस अपने गांव की ओर लौटा।
जब वह रास्ते में आया तब वापस से जाट और भाट दोनों मिले। जाट ने कहा कि आज हम वापस बुधवार को अपने घर जा रहे हैं, मैं अपनी पत्नी को लिवा के आया हूँ, तो चलो अपन वापस से नगर बसेरा कर लेते हैं। लेकिन भाट फिर नहीं माना। लेकिन जाट वहीं एक चबूतरे पे बैठकर पानी का लोटा ले और गेहूं के दाने हाथ में लेकर बोला, लपियो लपेसरी तपियो तपेसरी, लपका न लपको फल, तपिया न तपको फल, माना माँ की कहानी कथा को फल, नगर बसेरो जो करे मलमल धोवे पाप, ताता मांडा लापसी, देसी माँ की माँ, महादेवन न मापसी, देसी मारो द्वारका को नाथ, मीठा मीठा घास, कृष्ण जी को साथ, बैकुंठा को वास, यो देसी मारो दीन बंधु दीनानाथ। इस तरह से जाट ने नगर बसेरा किया और अपनी पत्नी को साथ लेकर अपने गांव की ओर चल पड़ा। उधर भाट जब अपने गांव की ओर आ रहा था तो रास्ते में ही उसके पिताजी उसे मिले। उसने कहा, बेटा भैंस गुम गई है, पता नहीं कहाँ चली गई है, तुम घर बाद में आना, पहले भैंस को ढूंढो, मैं उस तरफ जाता हूँ, तुम इस तरफ जाओ। इस तरह भाट घर ना जाकर भैंस को ढूंढने के लिए इधर उधर भटकता रहा। जब वो इधर उधर भटक रहा था तो जाट उसे वापस मिला। जाट ने कहा, अरे भाई मैं तो घर भी हो आया, तुम कहाँ इधर उधर भटक रहे हो? जाट ने जब भाट से पूछा तो भाट बोला, क्या बताऊं, हमारी भैंस गुम गई है, रास्ते में मेरे पिताजी ने मुझे बताया तो मैं अपनी भैंस को ढूंढ रहा हूँ। जाट ने कहा, ये सब कुछ नहीं है, तुम मेरी बात मानो, तुम वापस से नगर बसेरा करो। तब भाट के समझ में आई और वो वापस से नगर बसेरा करने लगा। जाट ने उसे अच्छे से बैठ के पानी का लोटा हाथ में लेके और गेहूं के दाने हाथ में देके उसे अच्छे से नगर बसेरा करवाया। नगर बसेरा करने के बाद जब भाट अपने घर पहुंचा, घर पहुंचने के बाद उसकी माँ ने कहा, बेटा तुम इतनी देर कहाँ थे? तो भाट बोला, माँ मुझे भैंस नहीं मिली, मैंने बहुत तरफ देखा। माँ ने कहा, बेटा भैंस तो घर आ चुकी है, तुम्हारे पिताजी ले आए हैं, लो बैठो, गरम गरम खाना खाओ। तब भाट अपने माँ के हाथ से गरम गरम खाना खा रहा था, तभी उसे समझ में सब कुछ आ गया कि ना तो बुधवार के दिन उसे जाना चाहिए था और ना ही बुधवार को उसे वापस घर आना चाहिए था, और अगर वो जा भी रहा था तो उसे जाट की बात मान लेनी चाहिए थी। उसे जाते समय भी नगर बसेरा कर लेना चाहिए था और आते समय भी नगर बसेरा कर लेना चाहिए था। ये बात उसने अपनी माँ के साथ बताई। उसकी माँ ने कहा, बेटा जाट सही बोल रहा था, तुम्हें उसकी बात मान लेनी चाहिए थी।
इस प्रकार जो मुसीबत उस भाट के ऊपर टूटी वैसी किसी के ऊपर ना टूटे, और जो जो खुशियां और जो सुखमय मंगलमय यात्रा जो जाट की हुई ऐसे सबके साथ होए, कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। तो क्यों नहीं हम एक बार बुधवार के दिन जाने से पहले हम नगर बसेरा कर लें, और अगर बुधवार को हम वापस घर आ रहे हैं तो नगर बसेरा कर लें। नगर बसेरा करना बहुत आसान है। लपियो लपेसी तपियो तपेसी, लपिया न लपको फल, तपिया न तप को फल, माना माँ की कहानी कथा को फल। नगर बसेरो जो करे मलमल धोवे पाप, ताता मांडा लापसी देसी माँ की माँ, महादेव न मावसी देसी मारो द्वारका को नाथ, मीठा मीठा गास कृष्ण जी को साथ, बैकुंठा को वास, यो देसी मारो दीन बंधु दीनानाथ। हे भगवान, अगर ये सब आप भी करेंगे तो आपको भी सब मंगलमय होगा, सब खुशियां मिलेगी। बुधवार को यात्रा करने से पहले नगर बसेरा करना बहुत जरूरी है। तो ये मैंने आपको कथा सुनाकर बताया है कि नगर बसेरा करना क्यों जरूरी है। इसलिए जब भी आप बुधवार को यात्रा करें तो या तो वो दिन टाल दें, और अगर करना बहुत जरूरी हो तो घर से निकलने से पहले आप नगर बसेरा करें। और अगर बुधवार को आपस वापस घर आ रहे हैं तो उधर से आते समय भी वापस से आप नगर बसेरा करें। ऐसा करेंगे तो आपकी यात्रा मंगलमय होगी और सब सकुशल रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा धाबाई, धन्यवाद।